गुरु तन साहिप श्री गुरु गोबिंद सिंग पात्षाजी जिना दे बाबत पाईशा पाईशा पाईणाद लाल जी दे ए मुबारक बचन कि तनु गुरु गोबिंद सिंग पात्षाजी हक हक अंदेश गुरु गोबिंद सिंग बाद शाह दर्वेश गुर्गो बिंद सिंग हक राग गंजूर गुर्गो बिंद सिंग जुमला फैजे नूर गुर्गो बिंद सिंग तन गुर्गो बिंद सिंग पाथशा जी नू जिस अख दे नाल पाई नंद लाल जी वेख दे ने उस सद्गुरु गुरु कलगी तर पादशाजी नू उस करते परमात्मा दे दर्दा खजानची कें दे जिमें कोई खजानची ओवे किसे राज दर्बार दा या संसारिक तो उरते किसे कलो संसार दे खजाने होन ते उन्दे हाथ भी चुहुंदे भी उन्ने ओखजाना किनो देने किनो नहीं देना इसे तरह पाईसा पाई नांदलार जी कें देने गुरु कलगी तर पादशाजी परमात्मा अकाल पुरुख दे खजानची जिन्ना दे कलो रबी रहमत बक्षिशां दे खजाने ने पर एक खजाने उन्नो मिल देने जिन्ना दे तान तान गुरु गोबिन सिंग पादशाजी दा तर सहुंदे जेडे सद्गुर दी किरपा दे पातर बन देने इसे करके उके देने हक राग गंजूर गुरु गोबिन सिंग जुमला फैजे नूर गुरु गोबिन सिंग सद्गुर गोबिन सिंग पादशाजी आज दे देन 1788 श्वी नू नंदेड दी तरती ते जोती जोत समाईश है सद्गुरां दी महज उमर उस विले तक बियाली साल दी है त्यान देना इस तो पहला है सद्गुर पादशाजी ने जो कुछ अपने जीवन विच हंडाया है दुनिया दा कोई भी इतियास कार जिदो सद्गुरु गुरु कलगी तर पादशाजी दे जीवन दा वक्यान कर दे ते उस सद्गुर्गुर्गुर्गोबिन सिंपाथशाजीदियां इना रह्मतानों बक्षिशानों उन्ना दे जीवन विचो वेख के बड़ा अचम्बत हुंदे कि इनी छोटी उमर दे अंदर इना कुझ संसार दे अंदर कर जाना इस सच भी चही ओही कर सकते जेड़ा परीपूरन प्रमात्मा अकाल पुर्ख दे दर्दा आप खजान चीओवे कोई दुजाने इससे करके सद्गुर्गुर्गुर्गुर्गुर्गीतर पादशाजी जिस विले आगरे तो मैं पूरे डिटेल भी चो परसंगनू आप की दे सामने बयान नी करना जिनना कुझ समा है ओस समय दे अंदर सद्गुर्ग पादशाजी जिदों आगरे तो चल दे ने ते सद्गुर्ग पाद्षाजी दखन दी तरती वाले पाव नंदेड दी तरती दे वाले क्योंकि इस पासे चलन दे दो कारन सन एक ते सद्गुर पाथशाजी औरंग जेब देनाल मुलाकात करनी चांदे सन क्योंकि औरंग जेब ने आप सद्गुरानों मुलाकात दा सद्दा देता सी उन्हाने जिन्हों सद्गुर्गुर्गुर्गी तर पात्षा जिन्हे जफर नामा लेके पाई द्यासिंग जी दे हाथ पे ज्यासिना ते उस जफर नामे नू पढ़न तो बाद इन्हा को औरंग जेब अंदरो कबराया सी इन्हों एंज शमझलो भी जिमे कोई बंदा जिन्हों आपने कीते हुए कर्म उन्हों आपने सामने नजर आन लग पे हुए जिमे कोई संसार दे विच कोई मनुख माडा कर्म कर दे ते उन्हों परतीत हुए भी मेरा एं माडा कर्म संसार दे सामने नशर हो रहे है ते ओ नशर बेशा का जे नाम ही होया हुए पर उन्हों परतीत हुंदाए ओ चीज उन्हों अंद्रों अंद्री खांदी है उन्हों अंद्रों अंद्री खत्म करदी है उन्दी सोच उन्हों मारदी है उन्दे शरीर दे बालनों खत्म करदी है इसे तरह जेड़ा औरंग जेब है जिनों सद्गुर पादशा जी दे देते हुए लिके हुए जफर नामे नू पढ़ दे वो साच विच आपने कीते हुए करमानू आपने नितना दे सामने महसूस कर दे वो महसूस कर दे भी मैं तरम दे लेक दे मैंटली इना जादा डिस्टर्ब होंदा है ऐसी हालत बन जान दी औरंग जेब दी कि दिनों दिन कमजोर होंदा होंदा ओ मंजे दे उपर बिस्तर दे उपर आजान दे सिर्फ एक बनदा उन्दे कलो रह जान दे जिड़ा उन्दी देख पाल कर दे होर कोई भी उन्दे कलो नहीं अखीर दा समा जिड़ा है उन्हें जिड़ा समा बियान कीता उन्व प्रिंसिपल सद्बीर सिंग जी ने मर्द अगमडा किताब अंदर लिखिया है उन्हों लेख देने शिकस्त नामा गुरु कलगी तर पात्षा जी ने जिड़ा ने आपना लिखिया देखो सब को जी सद्बुरु गुरु गोबिन सिंग पात्षा जी संसारिक तोरते गवा चुके ने जी अनंद पुर सहिब जी दे किले दी गल करियो भी नहीं जे वड़े सहब जादेयां दी गल करियो भी चमकोर विच शहीद होगे ने छोटे सहब जादेयां दी शहादत हो चुकी है मातामा जेडियां ने गुरु के मैल ओ गुरु दे नाल नहीं सद्बुरु गुरु कलगी तर पात्षा जी इने एक बरतारे तो बाद और अंगजेब नो जेत दी चिथी लिख देनी जफर नामा जेत दी चिथी है और एक एक लवज मैं केना कि ते संगत ओवे गुरु कारविच ते तुसी कदियो से जफर नामे दी शब्दावली नो समझो मेरा बड़ा मानन देबी मैं जफर नामे दी विचार को अडे नल करां पर साच भी चोनु समझन दे लेओं दे लिसानू इनी एक आगरता चाहे दी और इने चड़ दी कला वाले बचन एक एक शब्द सत्गुरांदा देखो केड़ा संसार दे अंदरे जी जड़ा शम्हेदी हकोमते बैठे होई बादशान धूए आखे कि ना जेबत तुरा नामे औरंग जेब के औरंग जेबा नयाएब फरेब की औरंग जेब बेशक तु आपना नाम औरंग जेब रके आई औरंग जेब दा अर्थ होंदा है ओ मनुख जेडा किसे ताखत दी शोबा होगे त्यान देना औरंग जेब ताखत दी शोबा इदो शब्द ने औरंग जेब ताखत दी शोबा पर कहन लगे सद्गुर जी की तू ताखत दी शोबा नहीं तो एड़ा वड़ा फरेबी हैं तेरे वर्गा फरेबी दुनिया तरहाईई कोई है तो तरमदीया सोगा खाके आपने तरमधी सोगा के भी तो आपने तरमदा माननी रखे आगी तेरे तो वड़ा फरेबी कुण है और ये जफर नमा सद्गुर जी लेख के पेज रहने और सद्गुर जान देने की जे पेज ये ते पढ़या भी जाएगा और ये ने चड़दी कला वाले बोल औरंग जे बेना शवदानों पढ़न तो बाद दिनों देन शरीरक तोरते निडाल होया ये बचनों नों अंदरों अंदरी खान लगेते मंजेते पेगे उन्हें सद्गुरा नों एक चिठी लिखी जिनों ने नाम दिता शिकस्त नामा उन्दे बिचों ने बड़े पाप उरत बोला कि ने मैं उस पासे जाना नी चानदा सिर्फ एक बेनती कर दिया इतो तक उन्हें उन्हा शबदां बिच बचन लिखेने कैनल लगेомें ऐसा पापीया कि मैं जिस दिन मर जामां मेरे मरं तो बाद जिते मेरी कबर दोवे जिते मेनू दफनाया जावे मेनु दफन तो बाद वी एह हक नहीं कि कोई मेरी कबर दे उते कोई रुख लाए तांकि उस रुख दी शाँ मेरी कबर दे पवे मैं इने पाप किते ने कि मरन तो बाद मेरी कबर नु भी शाँ नहीं चाही दे पाप मेरी कबर दे उते शाँ होए शैद एवी में नुन नसी बना होए ये उन्दे बचने जड़े उन्हें गुरु कलगी तर पाथशा जिनुन लिखे खेर सद्गुर जी मिलन ली गाए से और जिदो सद्गुर जी जैपुर दी तरती ते पहुंचे आगरे तो चल के इदर मुकसर दी लड़ाई तो बाद जिदो सद्गुर आगरे तो जैपुर पहुंचे राजिस्थान इस थांते पुंचन तक सद्गुर नो पता लगा भी और अग जेब जेड़ा है उन्दी मौत हो गई इते मिलन दा सिलसला फिर खत्म इस थांते जैपुर दे अंदर जेडी जैत राम सी दादू दी कबर बनी हो ये दादू असल विच बड़ा तर्मी बन्दा सी इन्दे नाल पहला में सद्गुर जी लंग देया होया इस अस्थांते आये संद इन्दा जनम पंदरा सो तर्ताली समीद है तानगुर नानक साही जोती जोत समागे साँ उस तो बाद देयंदा जनम है इन्दे इन्दो मनन वाले लोग न ने इन्दी कबर बनाई ये कबीर पंद थी तो । बाबा कबीर सहब जी दी बानी तो प्रभावतों के इन्ने अपना इत्पन्त चलाया सी जिन्नों दादू दादू दौरा केंदे सा इन्दा जिड़ा उत्रा दिकारी सी उ जैत राम सी जी दो इस थांते आए क्योंकि तर्मी बंदा सी और मेरे सद्गुरा ने तर्मी बंदेयां दा बड़ादर कीते हैं तेहां देना पामे कोई भी है एवे नहीं साइमिया मीर जी कलौर मंदर सहब जी दिन्नी रखवाई आखर जे साइमिया मीर दी गल करिये उन्दा तर्म ते सिक तर्म नी नाएगा ओ ते एक मुस्लमाने ना पर सद्गुर जी ने निया क्या भी तर्मी असल वीच बाबे नानक दे तर्म कारदा ए सिदानत है ये ते जेड़ा भी आपने तर्मनों मननवाला सचा तर्मी है मेरे सद्गुर ने उन्दा बड़ा मान के उन्मों बड़ी इज़त दिती है वेखो बाबा फरीद सहीब जी दी बाने गुरु गरंट सहीब जी तो दर जाए पर बाबा फरीद सहीब जी कोई सेखते नहीं न एतने असी कह सकते भी बाबा फरीज सहिए गुर्नानक सहिए जी दे अनुいाई होन, या गुर्नानक सहिए दी बिचार तारा, गुर्नानक पाथशाजी दे फलस पे थे चलन वाले हुना दे च़ड़ा थे, हाँ, जेडी बिचार हुना ने दिती हो साथ भी चराबनाल जोड़ दी सी बेशक से खमरत वे ले उटके इन पाणियां दा पाठ कर दे शाम नो शिरी रह रहा सहब जी दे पाठ कर दे रात मुस्वों लगयां सो ले सह पढ़ दे पढ़ते आंदे ना मुस्लमान वीर ते पंच वे ले दिया नमाजा पढ़ दे ना पर सद्गुर ने बाणी विच दर्ज किता उठ फरीदा उजू साज सुबह निवाज गुजार मैं के ना कोई मुस्लमान बंदा होगे तियो तानगुर गरंद सहिब जी दे आ बचन पढ़ ले किते के उठ फरीदा उजू साज सुबह निवाज गुजार जो सिर साई नानी में सो सिर कप उतार जे किते ओ बाबे नानक दे बानी दे विच ओ बाबा फ्री सहिब जी दे बचन पढ़ ले ति मैं करनो सदके जाएगा तानगुर नानक सहिब जी दे चरना तो वाके गा सच विच तानगुर नानक पाथशा जी दा जड़ा तरमे और राबनाल जोडन वाला तरमे मेरे सदकुर ने किरपा की ती जिस वेले दातार पिता जी इस थां ते पहुंचे दादू दे दवारे ती इते आस लिख देक बड़ा बड़ा पर संग वापरेया सद्गुर ने अपनी तीर दे नोग दे नाल दादू दी कबर अपनी तीर दी नोग जड़ी सी दादू दी कबर दे लाए सिक समझ गे है उन्हान आखे भी सद्गुरू तुसी ते दादू दी कबर दे तीर लान दा मतलब से उनू सिजदा करना सहब तानुगुरु गोबिन सिंग पाधशा जिनु पाई दया सिंग जिने जिदो तीर लाया सद्गुरु ने तीर दी कमान ओती हात पड़ सहब करना लगे सद्गुरु सानु कबरां ते जान तो रोक देओ तोडा हुकम है सेख कबरां दा पुजारी नहीं पर तुसी दादू दी कबर तेज तीर चुकायाए सहब तानगुरु कलगी तरपाथशा जी मुश्कुराए खोश होए ते सद्गुरु कलगी तरपाथशा मर्द अगमडा सहब किंदै कि साचविच दया सिंग मैं वेखना सी खालसे दे अंदर किनी को जुर्ण पैदा हो गई साचविच गुर्मको सद्गुर्ण ने 249 साल बाद फलस्पा जिड़ा त्यार की तै ए थे आया खालसा पंथ कि आज जे खालसे पंथ दी डोर संबालन वाला जे कोई जथेदार जे कोई आगू जे कोई तरमी बन्दा ओ तरम दे अंदर रह के कुरेत करदा है ऐसा कर्म करदा है जिड़ा गुरु दया से अंसार नहीं ते एक आम सिख उठके उन्हों कैन वाला होए भी नहीं तूं जो कुछ कर रहे हो गल्त कर रहे है प्रत्यान देना इस जुरत आज साड़े अंदर है इस सोचन वाली गाले एक क्यों साद्गुर ने प्रहे है एक कोई इतियासिक बोल जेड़े ने इना दा कोई मंतव सिर्फ एना थोड़ा भी इसी पाड़ ले ते दे चले गए इना दे वीच इक बड़ी ढूंगी सिखे आए साद्गुर जी चांदे संद सेख इना जुरत नाल पार जाए कि जे तरमदी अगवाई करन वाला भी तरमदी नरादरी करे ते उस सेख खड़ाओ के उन्दी बाँ फड़के आके भी तू तरमदी नरादरी किती है तेनु सजा मिलेगी हो साच विच होया है अकाली फुला सिंग ने जिस विले मारादा रंजी सिंग जी दा राज सी ओ अकाली फुला सिंग ने जिते ही सी ना सजा ओ मैं परसंग डिटेल चुनी जाना चांदा सिर्फ ये जुरत उनी चाहिए दी एक खाल से दे अंदर मामे अकाली फुला सिंग जी अकाल तक दे जथे दार ने परते आंदेना मारादा रंजी सिंग जी ओने जिन आने खाल सा राज कायम करके खाल से दाज दे आगू ने परते आंदेना जिदन गलती हो करदेने अकाली फुला सिंग जी केंदेने गलती है तो आड़ी इन दे बदले भी चुत आनों कोड़े आंदी सजा दिती जाएगी ते आनदेना जिड़ा अगे बेठा सी आगू ओवी हाथ जोड़ के खड़ाओ के केंदे है क्योंकि उन्हों पता है एक खाल सा गुरू दा सचा खाल सा है ओवी हाथ जो खाल से दा हुकम मेनू वो परवान है ओगो ओखाओ के जुरत नहीं आपनी दखानदा भी नहीं मालक ता मैते इस राज़ दा आगूआ तुसी मेनू कि मैं क्या सकते है त्यांदेना साड़ें दराज जुरत है नहीं कोई तरम दा आगू गलत करे तेसी उन्दी बाँ फड़ किया कियो भी तू गलत कीता है सद्गुर गुर गोविन सिंग पाथशा जी ने किरपा की ती तो सद सद्गुर जी चले दातार पिता जी ना देर दी तरती ते पहुंचे बाबा बंदा सिंग बहादर जी ना बुला कातोई ओ पर संग पूरा सद्गुरां दा जो भी सी उते सद्गुर ने बाबा बंदा सिंग बहादर नू सद्गुर ने अम्रत दी दा देती नाम रखिया गुर्बग सिंग बंदा सिंग बहादर ए लकब दिता सी सद्गुर्ण ने जिदो ने आखिया सी मैं तो अड़ा बंदां ते सहब ने आखिया सी जे बंदां एं ते बंदे आमले कामकार ओ बंदे तो बंदा सिंग बने आ सी पर असल नाम सी गुर्बग सिंग ए थे सद्गु ने किर्पा किती जिदों बाबा बंदा सिंग बहादर सद्गुरां दी शर्ण विचे ये थे माता सहीब कोर जी भी आए ओवी कुछ दिन रहे पर परसंग जेड़ा वापरिया इद्रों जेड़ा नवाब सी सरहांदा ओवेखरिया से भी किमें किमें सद्गुर कलगी तर पा देनाल ते काल नू जेड़ी तलवार मेरे सिरते चलेगी क्योंकि मैं गुरू दे सहब जादेया नू शहीद किता चोटे सहब जादेया उन्हों आपने पाप नजरारे से ये ते आसले खदों ने पहलों भी मुगल पठान पेजे से से सद्गुरा नू खत्म करन दे लई मा आपना ओई ए जेड़े दो बंदे उने पेजे सन जिना दा यते आस विच नामे गुल खा ते जब शेद खाओ ए दोनो पठान सन ए असल विच ते आस लिखदे ए इना दा गुरू कारदे विच आना जाना बड़ा से इने माया दा पैसे दा लालच दिता जगीरा दा थे इते सेवा कर दिया कर दियाना ने पता लाया भी गुरू है कि थे सद्गुरांदी पूरी जेड़ा उठोंदा रहना सी ओथे किमें सद्गुर रहरे ने केड़ी थांते रहरे ने इना सारा कुछ डिटेल विच पुछ पछा के थो फिर नंदेर दी तर्तिवल चाले पा इते दातार पिता तन गुरू कलगी तर पादशा जी ते आसलिक दे शाम दा वेला शाम दे दिवाना दी समाप्तियोई सद्गुर जी जिदो अराम करन दे ले रात मू अपने तंबू विच गए ने सद्गुर पादशा जी जिदे रात रुके संद उस थांते जिदो पालक शी नेडू दे नेड़े रैण वाला तंबू दे बार ओ हर वेले इते आसलिक दे उन्दा जिड़ा नामे पाई आलम ते पाई आलम बाबते लिखिया जान दा भी इन न गुरू दाणाई सी भी जिदों गुरू जिदों ज्धुर जी तंबू वे जिन्नी दीर तक अ आखनी सी लांदा, सुंदानी सी एगा, सारी सारी रात जागदा सी, पर रबजीदा सबब सी, ए जिनों सद्गुर अंदर ने तंबूदा चार चुपेरा काट रहा सी, ए जिमें तंबूदे पिछले सैड़ते गया, इना दोवाने समा पाके तंबूदनों चीरया ते अंदर अंदर जाके, गुरु कलगी तर पात्षा जी दे उपर गुल खां, जिड़ा पठान सी ने अपनी कटार कड के, तन गुरु कलगी तर पात्षा जी दे उपर अटैक कीता, ओ जिड़ी कटार बड़ी तिखी सी, ओ सद्गुरां दी कमर विच वजी, कमर कसा सद्गुर जी न जिदो वजी खून दा फुआरा निकलेया दातार पिता तान गुर कलगी तर पात्षा जी उठे संबले जिनी देर उने कटार मार के कटार बार का हाथ चुकिया जिनी देर चुकिया उनी देर चुए सद्गुरा ने अपने सरानी पई सम्शीर फड़के गुल खान दा सिर ताड़नलु वाक कर देता इदरो जमसेद खान डरदेया पजा बारो आलम खाने फड़के उन्नु विच टका देता उन्दी भी उते था ते मोत हुए इते आस लेके दे सद्गुरु गुल कलगी तर पात्षा जी दे कमर दे विच लगी कटार जिदो कड़ी खून निकलिया इना खून निकलिया वैद बुलाए गए दूरो दूरो वैद आये पर किसे कलो ओ फट चंगी तरह खून रुकिया नहीं फिर किया बहादर शा ने किसे अंग्रेज वैद क्योंकि उस वेले तक अंग्रेज आगे शन हिंदुस्तान अंदर अंग्रेज वैद मुपे जिया जिनने तान गुरु कलगी तर पात्षा जी दा इलाज किता ओ फट शिता गया तांके लगे 14 दिन सद्गूर पात्षा जी आराम गाविच रहे 14 दिन बाद सद्गूर पात्षा जी दा ओस फट जेड़ा सी सीता गया सी जेड़ा ओ जेड़ा नसूर शी खत्म हुया ठीक हो उन लगग लगग चोद्वें दिन बाद सद्गुर्जी संगत भी चाहे ये ते आज लिख दे भी एक सिख ना उन्हें नो टका तीर टंक समझ दे ओ ये जेड़े वजन चुकन वाले ने उन्हों पता है ये बड़ा वड़ा ने एक तीर बनाया उन्दे ते आम बंदे को लो चिला निसी चड़ आया जाना ते ओ कवी संतोग संग लेख दे ने सामने बेठेक सिख ने मान्चु फुर्णा बना लेया भी गुरु कलगी तर पात्षाजी के इन दे ते चिला चड़ा सकते ने चिला दा मतलब हो जड़ी डोरी एक सिरे तो दुझे सिरे ते बननी हो दी इन ड़्णा बना के इन दे ते चिला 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 चड़ा दिता पर जोरे ना लगा भी उर जखां पिर फट गे बात घ़। फिर सिखाने आखे, भी सद्गुर्ट तुसी अराम करो, वैद मों बलाया गया, पर बात्षा कहने लगे नहीं, होन परीपूरन परमात्मा अकाल पुरुखदा हुकम, जिड़े बचने ते आसे लिखेने कभी संतोक से चुड़ा मनिया हो, पुरातने ते आसे कहरने भी, होन स आगे है, कि यसी उस फरमात्मा अकाल पुर्खदे चरना दे विच उन दे आपे विच लीनो ये, सेब बात्षा जी दे सामने सिख, क्योंकि एक जिदो गुरु बोलदा वेते सिख दा, हिरदा किना को अंदरो दुखी होएगा, सिखाने असल विच पावु को के, अख्खा विच हम जू ले आके बचना के, भी सद्गुरी इंजनाक हो, तुसी हो ते पंथ है, पाद्षा कैन लगे नई, मैं चानना हून काल नो गुरु गरंद सहिब जी दा प्रकास किता जाए, परे दिवान विच असी तवाडे रूबरू होंगे, अगले दिन दिवान सजे, ता ते तवाडे जेडी एक रीद चली सी, शरीर गुरु दी, गुरु नानक सहिब जी तो लेके होंगे तक, आज तो बात तवाड़ा गुरु शरीर नहीं, तवाड़ा गुरु शब्द होवेगा, जड़ा पहले जामे मिच बाब नानक ने बचना किया सी, जिदो सिदा ने प अज तन गुरु गोबिन सिंग सहीब जी के दिने शिखो, आज तो बात वाड़े गुरु शब्द गुरु होंगे, शरीर दी, असी आपनी जोत, ग्रंथ दे अंदर टिका के जा रहे हैं, परसी आपना आपा पंथनू दे के जा रहे हैं, पाव, समुचे खाल से पंथनू, सद्गुरु गुरु कलगी तर पाथशाजी ने समुचे पंथनू एह हुकम कीता, जो पिछले दिन आप सद्गुरां दा गुर्ता गदी दिवस मना के गए हो, ते ते आस लिख दै भी सद्गुरु पाथशाजी ने केन तो बाद, आप सद्गुरां ने अपने ली चिखा चिनवाई, ते आदेना ए बचन में अपने लो नि कह रहा, एतियासक बोलने सद्गुरां ने जे सथां ते आपनी चिखा चिनवाई बनानी सी, सिखा नो कम किता, उस सथां ते चिखा बनाई गई, सद्गुरु गुरु कलगी तर पाथशाजी ने अपना चोला ते आगया उते फिर सद्गुर पाथशा जी दा अंतम जड़ा ससकार सी ओ किता गया तानु गुरु कल की तर पाथशा जी आज दे दिन 1788 जोती जोत समाउन देने ते समाउन तो पहला समुचे खाल से पंतनु शब्द गुरु तानु गुरु गरंट से पाथशा आद गरंट दे लड़ा के जान देने और सच विच ए ऐसी परंपरा क्योंकि इस तो पहला सद्गुर पाथशा जी बाबा बंदा सिन बहादर नो पंजाब वाल तोर सुके सा ये तो फाटवाजिद है ना कुछ दिना बाद जखम ठीक होंदे सद्गुर जी बाबा बंदा सिन बहादर नो पंजाब वालो तो तोर देने हलाकि बाबा बंदा सिन बहादरे के देने कि सद्गुर जिननी देर तक तुसी पूरन तोरते ठीक नहीं हो जान दे मैं नहीं जावाँगा पर सद्गुर ने हुकम किता नाल पांज सिख दिते पांज तीर दिते सद्गुर पात्षा जी ने निशान सहब दिता गुर्दे पिता जी ने आखिया कि जिते तवानु जरूरतो है इना पंजान दे नाल तुसी मश्वरा करना सला करनी फिर खाल से पंथ दी चरदी कलाली उदम करना बाबा बंदा सिंग बहादर दिर पंजाब दी तर्तिवा लाएने ओदर तान गुरु कलगी तर पात्षा दश्मेश पिता सद्गुर जी आज दे देन जोती जोत समाँ देने जो देन आप गुरु की गोद विच बैठके अज मना रहे हो अरदास करिये सद्गुर अंदे चरना विच तान गुरु गुरंद से पात्षा जी किरपा करन गुरु कलगी तर पात्षा जी शवद गुरु दे लाड़ सानु लाके गएने शरीरक गुरु दी सद्गुर ने दसवे जामे भी चुक्म करता भी आज तो बात वाड़ा शरीर गुरु नहीं होएगा पर खालसा पंतजी सोचन वाली गाल है अज शरीरक तो ओरते असी किन्ने को गुरु बनाके बिठे है नो माफ करना कोई गुरु की गल मनन वाला सदकारक सिखोवे सिख दी पद्विये पाई दी पद्विये परते आन देना सद्गुर पाथशाजी ने गुरु दी पद्विये सिर्फ गुरु गरंद से जिनों दिती है किसे होर नो नहीं असी गुरु गरंच से पात्षा जी दी हजूरी विच भी कोई बेठो हुए ना साच विच असी उस बंदेदी पर करमाते करनी शुरू कर देने हैं पर गुरु गरंच से पात्षा जी नो अंगोला कर देने हैं इस सोचन वाले गाले बेशक ना मवखो वक्री राख ले कोई संत बन गया कोई ब्रम ग्यानी बन गया पर मेरे सद्गुर ने कोई ऐसे लब्ज अपने इतियास विच आपनी हिस्टी विच नि दिते हां मान दिता पाई कहके गुर्बानी मिच भी दिता जितो सद्गुर ने पाई करके संबोदन किता ओथे सद्गुर पाथशा जीने सिक इतियास अंदर पड़ो जिडे गुरु के प्यार वाले सिक शन उना नो पाई कहके सद्गार दिता दसमें जामे तक एतो ताक कि जिदों सिक इतियास में चेना कुझ वापरदै कलुकारे वापरे चोटा कलुक वड़ा कलू कारा अठारवी सदी तक इना कुझ वाप्रिया उस समय तक ना कोई संत सीं ना कोई ब्रम गयानी सीं परते आंदेना आज एने को संत ते एने को ब्रम गयानी हो गया कि सानू ओख हो गये फुन जाए किस पासे गुरू पाथसा जिदा हुकम मन लिये कि सिखो तो गुरु शब्द है जिदन शब्द दे लड़ लग जावांगे ओदन अपने आप साधी सोच भी चूँ ए सब कुछ बार निकल जाएगा जिदने तक गुरु दे शब्द तो टुटे रमांगे त्यान देना एक नई हजारां खड़े होंगे हजारां ने लखा होंगे पर साध लेवर गे गुरु गरंट सेब जिनु चढ़के फिर उन्हादियां पर करमा कर दे होंगे इसलिए शब्द गुरु दे लड़ लगना बड़ा जुरूरी है गुर्बानी पढ़िए आप पढ़िए समझिए सद्गुर गुरु गरंट सेब पादशाजी दे चर्ना विच ज जाना जो सद्गुर अंदा नेमे उन्हों निबाईये सद्गुर गुर कल की तर पादशाजी किर्पा करन बक्षिश करन हुईयां गलतियां बक्ष लैनियां जी वाहे गुरु जी का खल साथ